Hello friends, welcome back my YouTube channel biology science. आज हम आप लोगों को Pteridophyta के बारे में बताएंगे, तो पूरी जानकारी के लिए मेरा पूरा video अंत तक ध्यान से देखिए और यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए शुरू करते हैं। पहले Pteridophyta शब्द का अर्थ जान लेते हैं। टेरिडोफाइट शब्द की उत्पत्ति ग्रीक भाषा के शब्द टेरान अर्थात फीदर या पंखनुमा तथा फाइटान अर्थात पादप या प्लांट से हुई है, जिसका अर्थ हुआ पंखनुमा पत्तियों युक्त पादप। यह पादपों का एक विशाल समूह होता है, अर्थात जो Pteridophyta होते हैं ये जो पादप होते हैं इनका एक विशाल समूह होता है जिसमें संवहन तंत्र या वैस्कुलर सिस्टम पाया जाता है। अर्थात इसमें क्या होता है, संवहन तंत्र पाया जाता है या जाइलम और फ्लोएम पाए जाते हैं, अतः इनको वैस्कुलर क्रिप्टोगैम्स भी कहा जाता है, इसीलिए इनको वैस्कुलर क्रिप्टोगैम्स भी कहते हैं। यह जीवित स्थलीय पादपों का सबसे प्राचीन समूह होता है, यानी जो जीवित स्थलीय पादप हैं सबसे प्राचीन समूह है, सबसे पुराना समूह होता है। जीवाश्मी रिकॉर्ड के अनुसार टेरिडोफाइट्स 350 मिलियन वर्ष पूर्व प्रभावी वनस्पति थे। यानी अगर जीवाश्मों को देखा जाए, जीवाश्मों के रिकॉर्ड को देखा जाए तो उस रिकॉर्ड को देखते हुए जो टेरिडोफाइट्स हैं ये 350 मिलियन वर्ष पूर्व प्रभावी वनस्पति रहे थे, अर्थात इतने वर्ष पहले इनका प्रभाव अधिक था। इनमें पुष्प एवं बीज नहीं बनते हैं। इस वर्ग के पौधे प्रायः नम एवं छायादार स्थानों में उगते हैं, यानी इनमें पुष्प और बीज का निर्माण नहीं होता है और जो टेरिडोफाइट्स पौधे होते हैं ये नम एवं छायादार स्थानों में उगते हैं। ये आकार में छोटे एवं प्रकृति में शाकीय होते हैं। होते कैसे हैं? छोटे से होते हैं और शाकीय होते हैं, शाक जैसे होते हैं। Pteridophyta पौधे ब्रायोफाइटा वर्ग के पौधों की अपेक्षा अधिक विकसित होते हैं, अर्थात जो ब्रायोफाइटा था उसमें पौधे जो थे वो अधिक विकसित नहीं थे, जबकि Pteridophyta के पौधे अधिक विकसित होते हैं। इसके अंतर्गत वे अपुष्पी पौधे आते हैं जिनमें वास्तविक संवहन ऊतक पाए जाते हैं, अर्थात इसमें ऐसे अपुष्पी आते हैं जिसमें संवहन ऊतक जाइलम और फ्लोएम पाए जाते हैं, इसीलिए इन्हें वैस्कुलर क्रिप्टोगैम्स भी कहते हैं। अभी आपको थोड़ी देर पहले आप बताया था इन्हें, इसीलिए क्योंकि इनमें जाइलम और फ्लोएम पाए जाते हैं इसीलिए इन्हें वैस्कुलर क्रिप्टोगैम्स भी कहा जाता है। इस वर्ग के कुछ प्रमुख लक्षणों को आपको बता देते हैं। तो इस वर्ग का पहला लक्षण है, यानी Pteridophyta का पहला लक्षण है, इस वर्ग के पादपों में जड़, तना तथा पत्तियां स्पष्ट होती हैं। अर्थात जो टेरिडोफाइट्स पौधे होते हैं इन पौधों में जड़, तना और पत्तियां स्पष्ट रूप से देखी जा सकती हैं, स्पष्ट रूप से होती हैं। अगला है, इनके संवहन ऊतक में जाइलम व फ्लोएम दोनों ही अल्प विकसित होते हैं और जो इनका संवहन ऊतक होता है अर्थात जो जाइलम और फ्लोएम होते हैं वो अल्प विकसित होते हैं, जो जल व अवशोषित पदार्थों को जड़ से पौधों के दूसरे भागों में संवहन करते हैं। आप तो जानते ही हैं कि जाइलम और फ्लोएम का कार्य क्या होता है, जल व अवशोषित यानी अन्य खनिज लवणों को पौधे के एक भाग से दूसरे भाग में पहुंचाना। आपको बता दें यहीं पर कि जाइलम का कार्य होता है जड़ों द्वारा अवशोषित जल को पौधे के विभिन्न भागों में पहुंचाना और फ्लोएम का कार्य होता है पत्तियों द्वारा बना भोज्य पदार्थ पेड़ पौधों के विभिन्न भागों तक पहुंचाना। तो ये संवहन ऊतक कहलाते हैं दोनों, अर्थात जाइलम और फ्लोएम संवहन ऊतक होते हैं। अगला लक्षण है इनमें पुष्प, फल व बीज नहीं बनते हैं, अर्थात जो टेरिडोफाइट्स पौधे होते हैं इनमें पुष्प का निर्माण नहीं होता है, पुष्प नहीं बनते हैं तथा फल एवं बीजों का निर्माण भी नहीं होता है। जब पुष्प नहीं बनेंगे तो फल और बीजों का निर्माण भी टेरिडोफाइट्स में नहीं होगा। जी, अगला है जीवन चक्र को पूरा करने के लिए एवं निषेचन क्रिया के लिए जल की आवश्यकता होती है और जीवन चक्र को पूरा करने के लिए या निषेचन के लिए इन्हें जल की आवश्यकता होती है। इनके जीवन चक्र में स्पष्ट पीढ़ी एकांतर क्रम में पाई जाती है, अर्थात इनके जीवन चक्र में स्पष्ट पीढ़ी एकांतरण पाया जाता है या अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन पाया जाता है, जो विषम रूपी प्रकार का होता है, अर्थात दोनों पीढ़ियां आकारिकी में भिन्न होती हैं। अगला लक्षण है इनका मुख्य पौधा बीजाणुद्भिद होता है, अर्थात स्पोरोफाइट होता है, जो जड़, तना एवं पत्तियों में विभक्त रहता है या जड़, तना तथा पत्तियों में बटा हुआ होता है। अगला, बीजाणुद्भिद पौधे की पत्तियों की निचली सतह पर सोराई उत्पन्न होती हैं, अर्थात जो बीजाणुद्भिद पौधे की पौधे होते हैं इनकी पत्तियों की निचली सतह पर सोराई उत्पन्न होती हैं, जिनमें बीजाणुधानियाँ पाई जाती हैं। यानी सोराई पर क्या होता है, बीजाणुधानियाँ होती हैं। अगला है बीजाणुधानियाँ जिन पत्तियों पर उत्पन्न होती हैं उन्हें बीजाणुपर्ण कहा जाता है, और जिन पत्तियों पर बीजाणुधानियाँ बनती हैं, जिन पत्तियों पर बीजाणुधानियाँ उत्पन्न होती हैं उन पत्तियों को बीजाणुपर्ण कहा जाता है या स्पोरोफिल कहा जाता है। तो इस प्रकार से ये Pteridophyta के कुछ प्रमुख लक्षण हो जाएंगे। चलिए प्लांट बॉडी के बारे में बता देते हैं, अर्थात पादप काय के बारे में बता देते हैं। मुख्य पादप बीजाणुभिद व स्पोरोफाइट अथवा स्वपोषी होता है। भ्रूणीय विकास के समय प्रथम पर्ण के बनने तक यह युग्मोद्भिद पर निर्भर होता है, अर्थात जब भ्रूणीय विकास होना होता है उसमें जब प्रथम पर्ण बनता है तब तक युग्मोद्भिद पर निर्भर रहता है। यह वास्तविक जड़, तना एवं पत्तियों में बटा होता है। प्राथमिक जड़ें कम समय तक जीवित रहती हैं। इसमें जो प्राथमिक जड़ें निकलती हैं वो थोड़े ही समय तक जीवित रहती हैं और बाद में प्राथमिक जड़ों के स्थान पर अपस्थानिक जड़ें निकल आती हैं या एडवेंटिटस रूट निकल आती हैं, विकसित हो जाती हैं। तना भूमिगत राइजोम व वायवीय दोनों प्रकार का हो सकता है। और तना कैसा होगा? या तो भूमिगत राइजोम हो सकता है या वायवीय हो सकता है। तने में पर्व संधि एवं पर्व अर्थात नोड और इंटरनोड पाए जाते हैं। तना प्रायः शाखित होता है। शाखाएं पत्ती के कक्ष से नहीं निकलती हैं। जो शाखाएं होती हैं वो पत्ती के कक्ष से नहीं निकलती हैं, लेकिन तना कैसा होता है? शाखित होता है। चलिए अब आपको कुछ प्रमुख टेरिडोफाइट्स प्लांट के नाम बता देते हैं। इक्विसिटम, लाइकोपोडियम, सिलेजिनेला, डायोपेटेरिस आदि ये जो पौधे होते हैं ये टेरिडोफाइट्स प्लांट होते हैं, टेरिडोफाइट्स पौधे होते हैं। आते हैं आपको आगे बताते हैं आंतरिक संरचना के बारे में, अर्थात इनकी Anatomy कैसी होती है। तो टेरिडोफाइट्स में संवहन ऊतक जाइलम तथा फ्लोएम से बने होते हैं। यानी जो टेरिडोफाइट्स होते हैं इनका संवहन ऊतक जाइलम और फ्लोएम से बने होते हैं, जिनमें कैम्बियम अनुपस्थित होती है, अर्थात इसमें कैम्बियम नहीं पाई जाती है। जाइलम प्रायः वाहिनिकाओं से बना होता है। फ्लोएम में सहायक कोशिकाओं का अभाव होता है, अर्थात फ्लोएम में कैम्पेनियन सेल्स का अभाव होता है, कैम्पेनियन सेल्स नहीं पाई जाती हैं। पौधों में अंतस्थ त्वचा तथा परिरंभ से घिरा हुआ रंभ पाया जाता है और जो पौधे होते हैं उसमें इंडोडर्मिस और पेरिसाइकिल से घिरा हुआ रंभ या स्टील पाया जाता है। इस प्रकार से ये इसके पौधे की आंतरिक संरचना हो जाएगी। थोड़ी सी जानकारी आपको टेरिडोफाइट्स में जनन कैसे होता है इसके बारे में बता देते हैं। टेरिडोफाइट्स में कायिक तथा लैंगिक जनन पाया जाता है, अर्थात जो टेरिडोफाइट्स पौधे होते हैं इसमें Reproduction कायिक तथा लैंगिक जनन द्वारा होता है या vegetative reproduction and life cycle में स्पोर फॉर्मेशंस होता है। चलिए अब आप लोगों को टेरिडोफाइट्स का आर्थिक महत्व बता देते हैं, अर्थात economic importance of the pteridophytes के बारे में बता देते हैं, जिसमें से पहला है सजावट के लिए एज ए ऑर्नामेंटल प्लांट्स। तो सजावट के लिए के अंतर्गत फर्नों की अनेक प्रजातियों का प्रयोग बगीचों तथा घरों में सजावट के लिए किया जाता है। अर्थात जो फर्न होते हैं इनकी अनेक प्रजातियों का प्रयोग, इनकी अनेक जातियों का प्रयोग बगीचों तथा घरों में सजावट के लिए होता है। फर्नों की पत्तियों को फूलों के गुलदस्तों को सजाने के लिए किया जाता है और जो फूलों के गुलदस्ते होते हैं उसमें फर्न की पत्तियों के द्वारा सजाया जाता है। अगला है औषधि के रूप में, एज ए मेडिसिन के रूप में किस तरह से प्रयोग किया जाता है आपको बता दें। लाइकोपोडियम नामक टेरिडोफाइट से प्राप्त औषधि का प्रयोग रक्तचाप, गठिया, फेफड़ों व गुर्दों की बीमारियों के उपचार में किया जाता है। यानी जो लाइकोपोडियम पौधा होता है, लाइकोपोडियम टेरिडोफाइट्स होता है, इससे प्राप्त औषधि का प्रयोग, इससे जो औषधि प्राप्त होती है उसका रक्तचाप की बीमारी में यानी ब्लड प्रेशर की बीमारी में, गठिया की बीमारी में, फेफड़ों में व गुर्दों की कोई भी बीमारी हो तो इनसे संबंधित बीमारियों में लाइकोपोडियम की औषधि का प्रयोग किया जाता है। इस प्रकार से ये औषधि के रूप में हो जाएगा, एज ए मेडिसिन के रूप में आर्थिक महत्व हो जाएगा। फिर अगला है भोजन के रूप में, एज ए फूड, भोजन के रूप में किस तरह से टेरिडोफाइट्स का आर्थिक महत्व है जान लेते हैं। अनेक स्थानों पर मार्सिलिया नामक टेरिडोफाइट्स के स्पोरोकार्प का प्रयोग भोजन के रूप में किया जाता है। जो मार्सिलिया पौधा होता है इसके स्पोरोकार्प का प्रयोग भोजन के रूप में करते हैं। मार्सिलिया के स्पोरोकार्प में प्रचुर मात्रा में मंड पाया जाता है। भोजन के रूप में क्यों प्रयोग किया जाता है? क्योंकि जो स्पोरोकार्प होता है यानी मार्सिलिया का जो स्पोरोकार्प है इसमें अधिक मात्रा में मंड पाया जाता है। आइसोसाइट्स के घनकंद का उपयोग अर्थात आइसोसाइट्स के कॉर्म का उपयोग मनुष्य और जंतुओं द्वारा किया जाता है। इस प्रकार से भोजन के रूप में ये हो जाएगा, एज ए फूड हो जाएगा टेरिडोफाइट्स का आर्थिक महत्व। फिर अगला है जैव उर्वरक के रूप में, as a bio fertilisers. Azolla fern में नील हरित शैवाल पाया जाता है। जो एजोला फर्न होता है इसमें नील हरित शैवाल पाया जाता है, इसलिए इसका उपयोग धान के खेतों में जैव उर्वरक के रूप में किया जाता है। जो नील हरित शैवाल होती है, आपको बता दें, ये धान के खेतों में नाइट्रोजन को स्थिरीकरण करती है, अर्थात नाइट्रोजन स्थिरीकरण के काम आती है। तो एजोला फर्न में नील हरित शैवाल पाया जाता है और इसका उपयोग धान के खेतों में जैव उर्वरक के रूप में करते हैं। इस प्रकार से ये एज ए बायो फर्टिलाइजर्स के रूप में भी इसका आर्थिक महत्व है। फिर अगला है जीवनाशक के रूप में। तो जीवनाशक के रूप में कैसे होगा? लाइकोपोडियम प्रजातियों में पाया जाने वाला एल्कलाइड विषाक्त होता है। जो लाइकोपोडियम की प्रजातियां होती हैं, में जो एल्कलाइड पाया जाता है इसकी प्रजातियों के पौधों में, ये जो होता है ये विषाक्त होता है, जहरीला होता है। अतः इसकी सूखी पत्तियों का उपयोग जीवनाशक के रूप में किया जाता है। चूँकि ये होता है विषैला, इसलिए इसकी सूखी पत्तियों का प्रयोग जीवनाशक के रूप में करते हैं, यानी एज ए पेस्टिसाइड्स के रूप में किया जाता है। फिर अगला है जीवाश्म ईंधन के रूप में, एज ए फोसाइल फ्यूल। तो जीवाश्म ईंधन के रूप में टेरिडोफाइट्स का उपयोग किस तरह से होता है? आदिकाल में विशाल हॉर्स टेल्स, क्लब मांस आदि के दलदली मृदा में समा जाने से कालांतर में इनसे कोयले का निर्माण हुआ है। तो कुल मिलाकर के जीवाश्म ईंधन के रूप में कैसे करते हैं, कोयले का निर्माण हो गया है। बताया कि आदिकाल में विशाल हॉर्सटेल्स जो होते थे, क्लब मांस होते थे, आदि के दलदली मृदा में समा जाने से अर्थात दलदल में घुस जाने से, अंदर चले जाने से जो धीरे धीरे करके क्या हुआ, कोयले का निर्माण हो गया। तो इस प्रकार से आज मैंने Pteridophyta के बारे में आप लोगों को बताया। आशा है आप लोगों को अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक की जानकारी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले अगले वीडियो की नोटिफिकेशन भी, उसकी जानकारी भी आपको सबसे पहले प्राप्त हो जाए। धन्यवाद।